Hello everyone, welcome to study IQ. और आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे थाउजेंड महत्वपूर्ण Current Affairs पार्ट 4। और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal। इस मंथ इसके अंदर हम जनवरी और से जुलाई मंथ के Current Affairs डिस्कस कर रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ आपको मैं बता दूं, काफ़ी बच्चे मुझे कह रहे थे सर Current Affairs बहुत जल्दी करा दीजिए। चलो ऐसे करते हैं, हम डेली कुछ है ना, आपकी शाम को जो 9 बजे क्लास होगी, 9 PM क्लास होगी, मैं डेली इसके अंदर Current Affairs डिस्कस करूँगा, ठीक है, जब तक ये कंप्लीट नहीं हो जाते जुलाई मंथ तक के। और उससे पहले अगर किसी बच्चे का एग्ज़ाम आ रहा है तो क्या करना है आपको, आपको आ, मैं जो इस अभी जो Current Affairs ले रहा हूँ जनवरी, ठीक है, जो अभी ले रहा हूँ इसमें जनवरी, जनवरी टू जुलाई वाले के अंदर फेब के ले रहा हूँ, मार्च के ले रहा हूँ और अप्रैल के ले रहा हूँ, ठीक है। मई के Current Affairs आप इससे इस, बढ़िया है, मैं इसको एंड में ले लूँगा। मई के 200 Current Affairs मैंने डाले हुए हैं एक ही वीडियो के अंदर, वो देख लीजिए। और जुलाई मंथ के Current Affairs भी मैंने आपका 200 का डाला हुआ है, वो देख लीजिए। मतलब एक मैं जून मंथ के भी डालूंगा, ठीक है। तो इन 5 महीनों के जो है मैं Current Affairs इसको फटाफट कंप्लीट करूंगा और उसके बाद एंड में मैं डालूंगा 1000 के अंदर मई और जुलाई के। लेकिन इससे पहले अगर किसी बच्चे का एग्जाम आ रहा है तो मई और जुलाई के जो 200 Current Affairs हैं वो डिस्कस, मतलब वो याद कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो देखते हैं आज की इस वीडियो में क्या डिस्कस करेंगे हम आगे क्वेश्चन। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। जितनी भी क्लासेस होती हैं वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पे शेयर की जाती हैं। dr vipan goyal के टेलीग्राम चैनल के ऊपर मेरे साथ यहाँ पे 1,37,000 प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे आपको polity, history, geography, science, current affairs और आपका इकोनॉमिक्स वाला पार्ट आता है, इन्वायरमेंट वाला पार्ट आता है, तो आपको 10,000 MCQ कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। इसके अंदर हमने chapter wise, topic wise MCQ discuss किया डिटेल में, प्लस मॉक टेस्ट की फैसिलिटी जो है मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे 10,000 MCQ कोर्स के अंदर डाली है। प्रीवियस ईयर एग्जाम भी इसके अंदर हमने डिस्कस किए गए हैं, तो आप देख सकते हैं। जीएस कोर्स पूरा का पूरा हमारा थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग क्या है वो इसके अंदर हमने स्टडी किया है। आप इन कोर्सेज को कहाँ से ले सकते हैं? दो जगह से, study iq ऐप से भी ले सकते हैं और वेबसाइट से भी ले सकते हैं, study I Q dot com से भी ले सकते हैं। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स दिखेगा, व्यू ऑल का बटन दबा देना, 10,000 MCQ कोर्स आपको तीसरे नंबर पे दिखेगा और जीएस कोर्स आपको चौथे नंबर पे नजर आ जाएगा। जो भी कोर्स अच्छे लगे परचेज करें। और मॉक टेस्ट नंबर सेकंड, जो टेस्ट सेकंड है आपका, वो आपका 10,000 MCQ कोर्स के अंदर आएगा सेवन्थ ऑफ अगस्त को। अच्छे से पढ़िए और रिवाइज कीजिए और इस बार का जो मॉक टेस्ट होगा वो थोड़ा सा टफ होगा, तो ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए और ये सारा आपको 10,000 MCQ कोर्स के अंदर मिलेगा।
Start with the first question. Question देखिए जी क्या कहता है, कलीवेली वेटलैंड जो हैं ये न्यूज़ में देखने को आपको मिले थे, ये कौन सी स्टेट के अंतर्गत हैं? कलीवेली वेटलैंड को जो है बर्ड सेंचुरी जो है घोषित किया गया है, पक्षी की जो है सेंचुरी घोषित किया गया है। और ये सेकंड ब्रैकिश वाटर लेक है साउथ इंडिया के अंदर, और फर्स्ट ब्रैकिश वाटर लेक जो है वो तो पुलिकत लेक है जो आंध्र प्रदेश के पास है। और कलीवली वेटलैंड जो देखने को आपको मिलते हैं वो देखने को मिलते हैं तमिलनाडु के अंदर। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। तमिलनाडु की अगर हम बात करते हैं तो कैपिटल क्या है? चेन्नई है। एम के स्टालिन जो है यहाँ के सीएम हैं और बनवारी लाल पुरोहित जो हैं यहाँ के गवर्नर हैं। इसके अलावा Mudumalai national park, Mukurthi national park, Indira Gandhi Annamalai national park, Guindy national park, Gulf of Mannar national park और पालनी हिल्स नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Tamil Nadu is the right one. National horticulture fair 2021 का राष्ट्रीय बागवानी मेला 2021 का जो विषय है, थीम है, वो क्या है? So that is horticulture for startups and stand up India. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। अगर आपसे पूछा Indian Institute of Horticulture Research जो है वो कहाँ पे है, तो आपका आंसर क्या होगा? बेंगलुरु के अंतर्गत देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और ये जो Indian Institute of Horticulture Research है ये किसकी आपकी सब्सिडरी है? Indian Council for Agriculture Research की सब्सिडरी है। आईसीएआर, आईसीएआर की बात करें तो इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो कौन है? त्रिलोचन मोहापा, मोहापात्रा। और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंदर हैं। और हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। और जो मोरेना मध्य प्रदेश से सांसद हैं ministry of agriculture and family farmers welfare के। तो आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा correct answer. Square kilometre array observatory जो है एस के ए ओ ऑब्जर्वेटरी जो है उसके हेडक्वार्टर बताने हैं वो कहाँ पे हैं। इसके ऑब्जर्वे इसके हेडक्वार्टर जो हैं वो हैं यूके के अंदर, ब्रिटेन के अंतर्गत इसके हेडक्वार्टर देखने को मिलते हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और वर्ल्ड का सबसे बड़ा जो लार्ज रेडियो टेलीस्कोप जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। और इसके अंतर्गत जो है हमें देखने को मिलेंगे जो भी आपकी डिटेल्स हैं स्काई के अंदर, इंटायर स्काई के अंदर, और जो भी आपका करंटली में एग्जिस्टेंस है उससे बहुत ज़्यादा जल्दी फास्ट हमें डिटेल्स पता लगेंगी। और ये जो है इनविजिबल गैसेस को भी जो है आपका डिटेक्ट कर सकता है और बहुत सारे एरियाज़ को रिवील करेगा जो आपकी कॉस्मिक डस्ट के अंदर ऑब्स्कर्ड मतलब उनके बीच में आते हैं वगैरह वगैरह। क्लियर। और जो इनके एंटीनाज हैं, जो इनके एंटीनाज हैं वो कहाँ पे लगेंगे? जो इनके एंटीनाज हैं वो लोकेटेड होंगे दो कॉन्टिनेंट्स के ऊपर, that is in the Africa and the Australia. Africa और ऑस्ट्रेलिया के अंतर्गत देखने को आपको मिलेगा। आंसर इसमें D option UK is the correct answer. Sustainable development of Little Andaman Island vision document जो है वो किसने रिलीज किया? Sustainable development of Little Andaman Island vision document किसने रिलीज किया? That is NITI Aayog. National Institution for Transforming India is the correct answer. C option बनेगा right answer. Very very important. Clear. Andaman Nicobar Island की अगर हम बात करते हैं तो इसकी कैपिटल क्या है? पोर्ट ब्लेयर है। और देवेंद्र कुमार जोशी जो हैं यहाँ के क्या हैं?
लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। यहाँ पे बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, Mahatma Gandhi marine national park जिसे आप वंदूर नेशनल पार्क आप कहते हैं, कैम्बल वे कैम्बल बे जो है नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है, माउंट हैरियट नेशनल पार्क देखने को मिलता है, सैडल पीक नेशनल पार्क देखने को मिलता है, तीन button that is north, mid और साउथ बटन नेशनल पार्क आपको देखने को मिलते हैं। आंसर इसमें NITI Aayog is the correct answer. NITI Aayog बना था 1 जनवरी 2015 को और इसका जो प्रीवियस नेम था वो था प्लानिंग कमीशन, याद रखें। और नीति आयोग के चेयरपर्सन होते हैं प्राइम मिनिस्टर और NITI Aayog is the think tank of the country. Chairperson बताने हैं ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट्स काउंसिल के, बीसीसी के जो चेयरपर्सन हैं वो कौन है? That is broadcasting content complaints council के जो आपके न्यू चेयरपर्सन है उनका नाम क्या है? That is Geeta Mittal. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर और ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और जो बीसीसीसी है जो ये क्या करता है, ये एग्जामिन करता है जो कंप्लेंट्स होती हैं टेलीविज़न प्रोग्राम्स की, जो व्यूअर्स देखते हैं, एनजीओज देखते हैं, रॉ देखता है, मिनिस्ट्री ऑफ ब्रॉडकास्टिंग देखती है, तो उनकी कंप्लेंट्स को ये सॉल्व करते हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। अगर आपसे पूछा इन्फॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के जो मिनिस्टर हैं वो कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर। अनुराग सिंह ठाकुर जो हैं ये हमीरपुर हिमाचल प्रदेश से सांसद हैं और अनुराग सिंह ठाकुर जो हैं यूथ अफेयर मिनिस्टर भी हैं हमारे। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, गीता मित्तल जी। कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया data analytics driven M C A twenty one version three point O? Three point O version किसने लॉन्च किया? ये फर्स्ट मिशन मोड है ई गवर्नेंस। ई गवर्नेंस जो है आपका प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए, जिसके अंतर्गत जो है आपकी कंपनीज जो होती हैं वो अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर देती हैं और प्रॉपर तरीके से जो है कंपनी लॉ के अकॉर्डिंग जो है काम करती हैं। तो इसके अंतर्गत जो है ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत है? That is ministry of corporate affairs के अंतर्गत आता है। सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। कॉर्पोरेट अफेयर के मिनिस्टर कौन है? निर्मला निर्मला सीतारमन जी, जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं, राज्यसभा सांसद हैं, एमपी, जो राज्यसभा सांसद हैं, एमपी हैं, कर्नाटक से ये आपके एमपी हैं, कर्नाटक से एमपी हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer. Nanda Devi glacier news में रिसेंटली देखने को आपको मिला था, ये कौन सी स्टेट और यूटी के अंतर्गत देखने को मिलता है? ये है उत्तराखंड के अंतर्गत। आंसर इसमें B is the correct answer, B option is the right one. Uttarakhand की बात करते हैं, देहरादून इज द कैपिटल और जो है पुष्कर सिंह पुष्कर सिंह धामी जो है यहाँ के क्या है, सीएम हैं। बेबी रानी मौर्य जो है यहाँ के गवर्नर हैं। और उत्तराखंड में आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, गंगोत्री नेशनल पार्क है, गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क है, राजाजी नेशनल पार्क है, valley of flower national park है और नंदा देवी नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है। और उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। देहरादून में सर्वे ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर हैं, इंडियन मिलिट्री अकेडमी के हेडक्वार्टर हैं और आपका फॉरेस्ट रिसर्च डिपार्टमेंट भी आपका देहरादून में है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option is the right one. ठीक है, याद रखें।
मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने डिसाइड किया है एक new decided to name residential school and hostel funded under Samagra Shiksha after home. Samagra Shiksha के अंतर्गत जो है नेम रेजिडेंशियल स्कूल हॉस्टल्स का क्या बोला गया है, तो ये जो है बोला जाएगा सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, that is Netaji Subhash Chandra Bose hostels and schools, residential schools and hostel. Answer इसमें D is the correct answer. This is very very important point, clear. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। समग्र शिक्षा की अगर हम बात करते हैं, ये आपका इंटीग्रेटेड जो है स्कीम है जिसके अंतर्गत हम प्री स्कूल से जो है बारहवीं क्लास के बच्चों को हर तरीके की क्वालिटी एजुकेशन देंगे, all level of school education provide करेंगे। और इसके अंतर्गत तीन स्कीम्स आती हैं, सर्व शिक्षा अभियान आती है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आता है और टीचर एजुकेशन की जो है बात आती है। ये तीन स्कीम जो है इसके अंतर्गत आई हैं। So this is super important part, clear, याद रखें। और हमारे एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, that is Dharmendra Pradhan. Dharmendra Pradhan is the education minister जो राज्यसभा सांसद हैं एमपी से, मध्य प्रदेश से। This is D option is the correct answer. India का पहला जियोथर्मल पावर प्रोजेक्ट जो है इस्टेब्लिश किया जाएगा ईस्टर्न लद्दाख के अंदर, कौन से विलेज के अंदर, कौन से विलेज के अंदर, ये पुगा विलेज के अंतर्गत जो है आपका बनाया जाएगा। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, डी ऑप्शन। और ये कमीशन कब हो जाएगा, एंड ऑफ 2022 के अंतर्गत हो जाएगा। और इसके अंतर्गत जो है बनाने वाला जो है सहयोगी कौन है, O N G C, that is called oil and natural gas corporation energy centre जो है इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। O N G C energy centre chairperson के एम डी कौन है, that is Shashi Shankar ji हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली के अंदर। लद्दाख की बात करते हैं तो राधा कृष्णा माथुर जो हैं यहाँ के गवर्नर हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। और यहाँ पे आपका हेमिस नेशनल पार्क आपको देखने को मिलता है। सो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, Puga village is the correct answer, Puga village. 1857 the sword of Mastan, ये इस बुक इस बुक के ऑथर कौन है? इस बुक के ऑथर हैं that is Vineet Vajpayee. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और एक एमडी और सीईओ हैं, एक आपकी कंपनी है that is talent track. Talent track जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, हायर करता है, क्राउड सोर्सिंग करता है मीडिया से एंटरटेनमेंट सेक्टर के अंतर्गत। तो ये आपका ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option that is Vineet Vajpayee is the correct answer. Prime minister Narendra Modi ने Dhobi Durgapur natural gas pipeline section को डेडिकेट किया है। धोबी एज डेडिकेटेड है Dhobi Durgapur natural gas pipeline section. और इस पाइपलाइन की जो है लेंथ कितनी है ये बताना है आपको। तो ये लेंथ है इसकी 348 kilometre, that is Dhobi Durgapur. Very very important point, clear. और प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा प्रोजेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो ये बताता है कि जो आपका कुकिंग गैस है वो पाइप्ड कुकिंग गैस है वो रेजिडेंट ऑफ वाराणसी और जो है बाद में बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा के लोगों तक जो है आपको पहुंचाया जाएगा। और इसके अंतर्गत जो है आपका gas authority of India limited भी जो है आपको पार्टिसिपेट करवाएगी। This is very very important point. Answer इसमें 348 kilometre is the correct answer. So length देखिए जी 348 किलोमीटर है।
चौबीस सौ करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, दस डिस्ट्रिक्ट इसके अंतर्गत आएंगे। इफेक्टिवली तरीके से हम पाइप नेचुरल गैस की तरह से घर तक पहुंचाएंगे। ब्रोकीशिया नाना जो है आपकी वर्ल्ड की स्मॉलेस्ट रेप्टाइल है, ये कौन सी अंतर्गत, कौन सी कंट्री के अंतर्गत देखने को आपको मिली है? So this is in the Madagascar. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer. Madagascar is the right one. Madagascar की जो कैपिटल है वो क्या है? That is एंटा एंटेना एंटेना इंटेना रिवो, एंटेना रिवो, clear. Antananarivo, it's Antananarivo, clear. और इसकी जो करेंसी है that is ariary, ariary is the currency. तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer. Prestigious Akashvani music festival जो है ये किसके नाम के ऊपर रखा गया? तो ये इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने रखा है और इनका नाम जो है पंडित भीमसेन जोशी के नाम पे रखा गया है। पंडित भीमसेन जोशी जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था पुणे के अंतर्गत देखने को मिलेगा। इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के मिनिस्टर मैंने आपको बताया था that is Anurag Singh Thakur हैं। अनुराग सिंह ठाकुर जो हैं हमीरपुर हिमाचल प्रदेश से सांसद हैं। अनुराग सिंह ठाकुर जो हैं आपके यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स मिनिस्टर भी देखने को मिलते हैं। Answer is A option, Bhimsen Joshi is the right one. Question है किसने जो है who has been appointed to the reconstituted National Security Adviser Board. National Security Adviser Board को जो है रिकॉन्स्टिट्यूट किसने करवाया? तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Sridhar Vembu is the correct answer. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा right one. B option is the correct answer. National Security Advisory Board, answer is B option is the correct answer. Ramnath Kovind ji ने इनॉग्रेट किया है जनरल के एस के एस थिमैया म्यूजियम कौन सी स्टेट के अंतर्गत जो है इनॉग्रेट किया है? कर्नाटक के अंतर्गत जो है इसको इनॉग्रेट किया गया है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। गवर्नर कौन है यहाँ पे? थावरचंद गहलोत हैं और that is Basavaraj Bommai जो हैं अभी सीएम नए बने हैं यहाँ पे। बेंगलुरु इज़ द कैपिटल. यहाँ पे बांदीपुर नेशनल पार्क है, अंशी नेशनल पार्क है, बानेरघाटा नेशनल पार्क है, कुद्रेमुख है, नागरहोल है जिसे आप राजीव गांधी नेशनल पार्क भी कहते हैं। Answer is B option is the correct answer, B option. ICC man player of the month for January 2021 किसे बोला गया है? तो ये बोला गया है इंडिया टीम के person that is Rishabh Pant को बोला गया था जनवरी 2021 में ICC man player of the year. ICC की बात करते हैं तो आईसीसी जो है इसके चेयरपर्सन कौन है? ग्रेग बार्कले हैं। और अभी रिसेंटली सीईओ अपॉइंट किए गए थे, वो इंटरिम थे, जिनका नाम क्या है? जियोफ ऑल्ड्रे जियोफ ऑलाडियाइस ऑलाडाइस, क्लियर, ये याद रखिए, दुबई हेडक्वार्टर हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ए ऑप्शन बनेगा correct answer. ICC women player of the match की बात करें तो आपका नाम है that is Shabnim Ismail. Shabnim Ismail is the name. Answer is A option is the correct answer.
कौन सी कंट्री ने डिसाइड किया है वो 40 सैटेलाइट लॉन्च करेंगे from the 18 country in March 2021 using the Soyuz two carrier carrier rocket. Soyuz two वाहक रॉकेट के रूप में 18 कंट्री से अराउंड 40 सैटेलाइट लॉन्च करी जाएंगी। ये कंट्री कौन सी है? ये है रशिया। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। व्लादिमीर पुतिन जो हैं यहाँ के क्या हैं? दैट इज प्रेसिडेंट हैं। Moscow is the capital and rouble is the currency, Russian rouble is the currency. Answer इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट वन। कौन सी कंट्री जो है 10 से 12 फरवरी को होने वाली विश्व सतत शिखर सम्मेलन जो है मेजबानी करेगा, वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट 2021। तो ये किसने किया? ये इंडिया। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, ए ऑप्शन। और ये वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट जो है एक एनुअल फ्लैगशिप इवेंट है, किसका? The energy and resources institute का जो है एक जो है आपका इवेंट है। और इसका जो थीम है वो क्या है? That is redefining, redefining our common future, redefining our common future, safe and secure environment for all, safe and secure environment for all. Clear, ये ध्यान रखिए। So this is very very important point. Clear, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, very very important. Answer is A, India is the correct answer, A option. World sustainable summit 2021, clear, याद रखें। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और उन्होंने एक एग्री कर गए हैं ताकि वो अपनी पार्टनरशिप को एक्सटेंड करेंगे, एक्सटेंड करेंगे कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी के साथ, और ये जो है कंपनी के साथ जो है दो सिग्निफिकेंट एरियाज़ में काम करेगी। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने जो एग्रीमेंट साइन किया है वो रोल्स रॉयस के साथ जो है आपका एग्रीमेंट साइन किया है, और ये सप्लाई चेन बढ़ाएंगे सिविल के अंदर और डिफेंस एरोस्पेस के अंदर, एरोस्पेस के अंदर, और मेंटेनेंस करवाएंगे प्रॉपर तरीके से इंजन की, तो जाके आपका सपोर्ट करेगा रॉयल्स रॉयस ग्लोबल कस्टमर्स को। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा correct answer, B option is the right one. Hindustan Aeronautics Limited की अगर हम बात करते हैं तो बेंगलुरु इसके हेडक्वार्टर हैं, और इसके जो चेयरमैन एंड एमडी कौन है? That is R Madhavan. R Madhavan is the name. Rolls Rolls Royce की बात करते हैं तो ये इसके जो हेडक्वार्टर हैं वो यूके के अंदर हैं, that is west west M west M that is called Westa Westha M Westhampnett Westhampnett, clear, याद रखिए हेडक्वार्टर हैं। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। किस क्रिकेटर को एलन बॉर्डर मेडल के लिए जो है नवाजा गया है, कौन से खिलाड़ी को? तो ये स्टीव स्मिथ को नवाजा गया है एलन बॉर्डर मेडल द्वारा। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और male one day international player of the year Australia cricket team के अंदर भी जो है स्टीव स्मिथ को दिया गया है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। इंडिया और कौन सी कंट्री ने जो है एमओयू साइन किया है ताकि वो दैट इज़ कॉल्ड लालंदर डैम जो है बनाएंगे, और ये कौन सी कंट्री के साथ किया है? ये इंडिया ने अफगानिस्तान के जो साथ एग्रीमेंट साइन किया है, जो, जो ये बनाएंगे that is called Lalandar dam, जिसे आप और क्या कहते हैं, शहतूत डैम।
शहतूत डैम भी इसको हम कहते हैं। क्लियर। और 300 मिलियन डॉलर के अंतर्गत जो है ये बनाया जाएगा अफगानिस्तान के ऊपर, अफगानिस्तान के अंदर काबुल रिवर के ऊपर जो है बनाया जाएगा। क्लियर। आंसर इसमें सी ऑप्शन। अफगानिस्तान की बात करते हैं तो कैपिटल क्या है? काबुल ही है। अशरफ घानी जो है यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अफगान अफगानी जो है यहाँ की करेंसी है। और that's it, C option is the right one, that is Afghanistan is the correct one. Afghanistan. United States ने जो है डिसाइड किया है रिज्वाइन करने का United Nation Human Right Council, और इसके ह्यूमन राइट काउंसिल के हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड हैं? That is in the Geneva. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, D option is the right one. Human right council. Human rights day कब होता है? अठारह सॉरी दस दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे होता है। और ह्यूमन राइट्स के लिए एमनेस्टी इंटरनेशनल भी काम करती है, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? लंदन में हेडक्वार्टर हैं। Answer is D option, Geneva is the correct answer. World pulses day जो है हम किस दिन सेलिब्रेट करते हैं? ये हम जो सेलिब्रेट करते हैं वो अक्रॉस द ग्लोब जो अगर हम बात करें तो 10 फरवरी को करते हैं, और 10 फरवरी को। और पहला जो वर्ल्ड मनाया गया था पल्सेस डे वो 2019 में मनाया गया था। तो आंसर इसमें 10 फरवरी is the correct answer. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट वन। 2016 का जो ईयर था वो इंटरनेशनल ईयर ऑफ पल्सेस भी था, और 2016 का क्लियर। 2021 की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो थीम है वो क्या है? Hashtag love pulses for a healthy diet and planet. Love pulses, clear, ध्यान रखिए इंपॉर्टेंट है। Answer is B option is the right one. और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? रोम इटली के अंतर्गत हैं। 1945 में ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। एंड क्यू दोंग्यो, क्यू दोंग्यो जो है इनके दोंग्यो, क्लियर, ये इनके क्या हैं, जो है हेड हैं। Answer is B option is the correct answer. कौन सी आईआईटी इंस्टीट्यूशन ने डेवलप किया solar power pest control system for the small farms field, यानी कि छोटे फार्म फील्ड्स के लिए जो है कौन सी आईआईटी इंस्टीट्यूशन ने solar power pest control system बनाया? तो इसका जो आंसर है वो है आईआईटी खड़गपुर। आंसर इसमें D is the correct answer, pest control के लिए answer is D, IIT Kharagpur. Amal और Hope probe of United Arab Emirates space agency is associated with which mission of the planet? जो ये प्रोब गया है ये कौन से मिशन के ऊपर गया है? मार्स के ऊपर गया है, और किसका? यूएई का। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer, C option, clear. और भी बहुत सारे मिशन जो हैं यहाँ पे गए हैं होप प्रोब के अलावा भी, जैसे कि आपका जो यूएसए की तरफ से a rover from the USA name जिसे हम कहते हैं Perseverance, persever, uh, it's called perseverance, clear, it's called perseverance, it's called pers it's called perseverance, clear, P E R S E R V E R A N C E, perseverance, clear. और ये यूएसए की साइड से गया है। और अगर हम बात करते हैं कि ये हमारे इंडिया की साइड से कौन गया था? मंगलयान 2013 में जो इसरो ने भेजा था, और सतीश धवन स्पेस सेंटर से भेजा था, that is in the Andhra Pradesh. Answer इसमें सी ऑप्शन, रेड प्लेनेट यानी कि आपका Mars is the correct answer. कौन सी कंपनी ने जो है डेवलप, कौन सी कंपनी जो है कंबाइंड एयर टीमिंग सिस्टम जो है आपकी टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके जो भविष्य के अंतर्गत जो है आपके उच्च ऊंचाई वाले हाई एल्टीट्यूड वाले उपग्रह विकसित कर उपग्रह विकसित कर रही है। तो वो कौन सी कंपनी है? That is again Hindustan Aeronautical Limited. Answer is D option is the correct one. Clear. और आर माधवन मैंने आपको बताया था इनके चेयरमैन एंड एमडी हैं। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct one. D option is the correct one. Ghulam Ghulam Nabi Azad जिनका टेन्योर जो है अपर हाउस में एंड हो चुका है फरवरी 15 को, और ये राज्यसभा सांसद हैं। कौन सी स्टेट यूटी से सांसद हैं? तो ये सांसद हैं कहाँ से? जम्मू एंड कश्मीर से। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option. Jammu Kashmir की अगर हम बात करते हैं, जम्मू कश्मीर की बात करते हैं, चलो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए जम्मू कश्मीर के अंदर जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उनका नाम क्या है। हो सकता है मैं कमेंट सेक्शन में आगे बता दूं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer. CRPF central reserve police force जो पहली टाइम पह, फर्स्ट टाइम जो है वो कितनी विमेन कमांडोज को कोबरा यूनिट के अंदर लेगी? तो ये 34 विमेन पर्सन पर्सनल को जो है यहाँ पे कोबरा यूनिट के अंदर लेगी। तो this is very very important point, clear. और इसमें फर्स्ट बटालियन ऑफ सीआरपीएफ जो है नंबर हो गया 88 जो बनाया गया था 1986 के अंदर at a CRF base in the Delhi के अंतर्गत। और अभी जो है थर्टी फिफ्थ रेजिंग डे एनिवर्सरी थी first women battalion of CRPF की। This is very very important point, clear. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और सीआरपीएफ की अगर मैं बात करता हूं तो इनके डायरेक्टर जनरल का नाम क्या है? दैट इज कुलदीप सिंह। और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंतर्गत। Answer is B option is the correct answer. प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना जो है इंप्लीमेंट किया गया कौन सी मिनिस्ट्री के साथ? कौन सी मिनिस्ट्री इसको इंप्लीमेंट कर रही है? Ministry of women and child development की मिनिस्ट्री इसको आपकी इंप्लीमेंट कर रही है। ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है और इसमें जो आपका न्यूट्रिशनल नीड्स हैं लोगों की और जो आपका वेज लॉस हो रहा है उसको कंपनसेट करने के लिए जो है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर आपको दिया जाएगा। So this is very important, clear. और इसमें जो बेनिफिशरी है वो पाँच हज़ार रुपये इनको बेनिफिट मिलेगा, कैश बेनिफिट तीन इंस्टॉलमेंट के अंतर्गत। और इसमें क्या करना पड़ेगा आपको? अर्ली रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी प्रेगनेंसी की, और जो है आपका एंटीनेटल चेकअप करवाना पड़ेगा, और बर्थ और चाइल्ड की जो जितने भी आपकी पहला साइकिल ऑफ वैक्सीनेशन है और जो है पहली लिविंग चाइल्ड की फैमिली का वो भी रजिस्टर होना चाहिए। This is very very important point, clear. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा right one. Ministry of women and child development की ministry. This is super important question, clear. और women and child development minister कौन है हमारे? That is Smriti Irani ji, Smriti Zubin Irani. और ये कहाँ से सांसद हैं? अमेठी, अमेठी यूपी से सांसद हैं। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, ए ऑप्शन। सो ये आपकी जो है स्टेट्स हैं जो पार्टिसिपेट कर रही हैं और प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना।
वर्ल्ड एपिलेप्सी डे 2021 जो है कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाएगा? और ये ऑब्जर्व किया गया 8 फरवरी को। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, 8 फरवरी को ऑब्जर्व किया गया। बट अदरवाइज मैं आपको बता दूं पूरे अक्रॉस द ग्लोब जो फरवरी का मंथ होता है उसका सेकंड मंडे जो होता है उस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं। और इस दिन सेकंड मंडे जो था वो 8 फरवरी को था। और अब दो हज़ार जो बाईस का, 2022 का जो फरवरी आएगा वो 14 फरवरी को आएगा, तो ये हम उस दिन सेलिब्रेट करेंगे एपिलेप्सी के लिए। क्लियर, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और 2021 की बात कर रहे हैं तो इसका थीम क्या है, that is epilepsy is more than, more than the seizure, epilepsy is more than the seizures. तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। एपिलेप्सी 8 February is the correct answer, 8 February, clear, याद रखें। विजयनगर को थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बनाया गया है कौन से राज्य का? तो ये बनाया गया था कर्नाटक का। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। कर्नाटक का थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था। कर्नाटक की बात करते हैं तो बसवराज जो है बोमाई जो है यहाँ के सीएम है, थावर चंद गहलोत जो है यहाँ के क्या हैं, गवर्नर हैं, और Bengaluru is the capital. Answer is A option is the right one. Indian army ने जो है फाउंडेशन स्टोन रखा 100 feet tall iconic national flag का जम्मू कश्मीर के अंतर्गत कौन सी जगह के ऊपर? ये गुलमर्ग के अंदर रखा गया। Answer is B option, clear. 100 feet high pole के ऊपर जो है बनाया गया। Answer is B option is the correct one. और इसके अंतर्गत जो है आपके जो है बॉलीवुड एक्टर अरबाज खान और एक्ट्रेस जो है विद्या बालन जी जो है यहाँ पे मौजूद थी। क्लियर, याद रखिए। और जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करते हैं तो जम्मू कश्मीर की जो कैपिटल है वो श्रीनगर है, summer capital, Jammu is the winter capital. Manoj Sinha जो हैं यहाँ के क्या हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। दाचीगम नेशनल पार्क है, सलीम अली नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क देखने को मिलता है। Answer is B, Gulmarg is the correct answer. Bio Asia का कौन सा जो एडिशन था वो फरवरी दो हज़ार फरवरी बाईस तेईस दो हज़ार इक्कीस को रखा गया। तो ये जो थीम, ये जो डे था वो अठारहवां एडिशन था। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। और इसका जो थीम था वो था move the needle, move the needle. और इस ईयर बायो एशिया जो फोकस कर रहा था वो कोविड नाइन्टीन के ऊपर, फार्मा सेक्टर के ऊपर, मेडटेक के ऊपर और ग्लोबल हेल्थ के ऊपर जो है फोकस कर रहा था। आंसर इसमें B option eighteen is the correct correct answer, clear. और ये हुई कहाँ पे है? हैदराबाद के अंदर। हैदराबाद, क्लियर। हैदराबाद यानी कि तेलंगाना के अंतर्गत देखने को आपको मिली है, तो यहाँ पे याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। कौन से एयरपोर्ट को जो है ग्लोबल रिकॉग्निशन मिला from the airport council international world's voice of the customer award? International international world's voice of the customer award का अवार्ड जो है किसको मिला है? ये मिला है कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option, clear. और अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की अगर मैं बात करता हूँ, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो आपके चेयरपर्सन हैं वो कौन है? संजीव कुमार हैं। और जो आपके डायरेक्टर जनरल हैं वो कौन है? That is Arun Kumar.
अरुण कुमार। और आपके जो मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल हैं हमारे सिविल एविएशन के मिनिस्ट्री के लिए, उनका नाम क्या है? That is Jyotiraditya Scindia ji. और ये राज्यसभा एमपी हैं आपके मध्य प्रदेश से, राज्यसभा एमपी मध्य प्रदेश से। आंसर इसमें Kempegowda international airport is the correct answer. Hima Das को जो है अपॉइंट किया गया है डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस कौन सी स्टेट का? तो ये डीएसपी बनाई गई हैं असम राज्य की। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। असम की कैपिटल क्या है? Dispur is the capital, very very important, clear. Dispur is the capital. Himanta Biswa Sarma जो हैं यहाँ के सीएम हैं और जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं। Nameri national park, Orang national park, Dibru Saikhowa national park, Kaziranga national park और आपका ओरांग नेशनल पार्क देखने को मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा राइट वन। किसकी डेथ एनिवर्सरी के ऊपर हम ऑब्जर्व करते हैं? दैट इज कॉल्ड समर्पण दिवस। इंडिया के अंदर समर्पण दिवस मनाया जाता है दीनदयाल उपाध्याय जी की बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट, सॉरी डेथ एनिवर्सरी के ऊपर आंसर इज ए ऑप्शन. इस बार जो है फिफ्टी थर्ड डेथ एनिवर्सरी इनका जो है डे था, फिफ्टी थर्ड, क्लियर। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Chin national army base कौन सी कंट्री के अंतर्गत जो है आपका असाइलम देख रही हैं? कौन सी आ, कौन सी कंट्री के लोग जो है असाइलम देख रहे हैं इनकी फैमिलीज़ के लिए इंडिया में? तो ये कहाँ पे कौन सी कंट्री के लोग हैं? म्यांमार के लोग हैं जो कि असाइलम देख रहे हैं इंडिया में। कहाँ पे? मिजोरम के अंतर्गत देखने को मिल रहा है, मिजोरम के अंदर असाइलम देखने को मिल रहे हैं। आंसर इसमें बी ऑप्शन। और इनकी कैपिटल क्या है? दैट इज कॉल्ड नई पैता, क्लियर। और करेंसी का नाम क्या है? That is kyat, kyat is the currency. Mizoram की बात करते हैं तो आइजवाल इज द कैपिटल और जोरामथंगा जो है यहाँ के सीएम हैं। डॉक्टर हरि बाबू खंबापत जो हैं यहाँ के क्या हैं? गवर्नर हैं। Answer is B option, Myanmar is the correct answer. US के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, इन्होंने अनाउंस किया एक स्पेशल टास्क फोर्स ताकि हम चैलेंज को हम चैलेंज को अपोज कर सकें और चुनौतियों को दूर कर सकें, चुनौतियों का सामना कर सकें। तो जो बाइडन ने एक काउंटर चैलेंज पोज किसके लिए दिया है? दैट इज़ अगेन द किसके लिए? दैट इज़ चाइना के लिए। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, D option, China is the right one. US के प्रेसिडेंट का नाम जो बाइडन है, कैपिटल क्या है? वॉशिंगटन है, याद रखें। Answer is D option, China. Wild life जो है photographer of the year that is called people's choice award 2020 जो है किसने जीता? तो ये जीता रॉबर्ट इरविन ने, रॉबर्ट इरविन। और इन्होंने इमेज जो कैप्चर करी थी that was bush fire, bush fire जो कि लगी थी कहाँ पे? That is in the that is in the Steve Irwin, that is in the Steve Irwin wild life reserve, Steve Irwin wild life reserve जो है यहाँ पे आपकी आग लगी थी और ये है क्वींसलैंड में, वहाँ पे आग लगी थी और इन्होंने पिक्चर खींची थी, तो इसके लिए इनको अवार्ड से नवाजा गया। आंसर इसमें दैट इज़ आपका आ, बनेगा, that is Robert Irwin is the correct answer. Indian ratings and research I N R A जिन्होंने जो है इंडिया का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी कितने परसेंट बोला है फाइनेंशियल ईयर 2022 के अंतर्गत? ये 10.4% बोला है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer, 10.4 is the right one.
Turn around India 2020 2020 surmounting past legacy के ऑथर का नाम बताइए। इस पुस्तक के ऑथर का नाम बताना है, इनका नाम है आरपी गुप्ता। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा correct answer. RP Gupta is the right one, very very important, RP Gupta. Export import bank ने जो है 400 मिलियन डॉलर प्रोवाइड करने की बात करी है ताकि हम कनेक्टिविटी कर पाएंगे कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए। और एक कौन सी कंट्री के साथ इन्होंने जो है 400 मिलियन की बात करी है, तो ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट इंडिया जो है export import bank of India 400 million dollar provide करेगा किसको, दैट इज़ मालडी मालदीव्स को जो है ये प्रोवाइड करेगा ताकि कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए। और आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, A option is the right one. Export import bank of India की बात करते हैं तो इनके जो सीईओ हैं उनका नाम क्या है, that is David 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 Rasquinha, David Rasquinha, clear. और ये 1982 में बना था। हेडक्वार्टर कहाँ पे इनके, मुंबई के अंतर्गत देखने को मिलते हैं। मालदीव्स की अगर हम बात करते हैं तो Male is the capital, Ibrahim Mohamed Solih is the जो है president. Maldivian Maldivian rufiyaa, Maldivian rufiyaa is the currency. Answer इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। राज्यसभा ने पास किया है मेजर पोर्ट अथॉरिटी बिल 2020 ताकि वो किस एक्ट को रिप्लेस करने वाला है, तो ये मेजर मेजर पोर्ट ट्रस्ट एक्ट 1963 को जो है ये रिप्लेस करने वाला है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, A option is the right one, very very important. इस बिल को पास जो है रिप्लेस करेगा major port trust act 1963। Union government ने कितना अमाउंट जो दिया है वो नेशनल बी कीपिंग और हनी मिशन के लिए दिया है अगले तीन सालों के लिए। और बी कीपिंग हनी मिशन के लिए बात करें तो हॉर्टिकल्चर की बात हो रही है, तो जाने के आपका गोल्डन रेवोल्यूशन की बात हो रही है, तो इसके लिए जो पैसा दिया जा रहा है 500 करोड़ रुपया दिया जा रहा है ताकि आपके प्रॉपर तरीके से जो बी कीपर्स हैं, फार्मर्स हैं, वो अपनी इनकम को इंक्रीज़ कर सके और जो है क्रॉप्स की पॉलिनेशन ज़्यादा से ज़्यादा कर सके। This is very very important point, clear, याद रखिए। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा correct answer. World Unani day जो है ऑब्जर्व किया जाता है 11 फरवरी को हर साल, और इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है किस स्कॉलर की, तो इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है हकीम अजमल खान जी की। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। 11 फरवरी को जो है ये दिन ऑब्जर्व किया जाता है। This is very very important point, clear. और फर्स्ट यूनानी डे हमने सेलिब्रेट किया था 2017 के अंतर्गत, जहां पे आपका रिसर्च सेंटर है central research institute of Unani medicine. Unani medicine के लिए जो आपका सेंट्रल रिसर्च सेंटर है वो कहाँ पे है, that is in the Hyderabad, Hyderabad के अंतर्गत। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर, क्लियर। और यूनानी सिस्टम जो मेडिसिन का ओरिजिनेट कहाँ से हुआ है, ग्रीस से। इसका फाउंडेशन किसने रखा था, हिपोक्रेट्स ने रखा था। और इंडिया के अंदर जो है इसको इंट्रोड्यूस किसके द्वारा किया गया था, अरब द्वारा किया गया था और पर्शियन द्वारा किया गया था। याद रखिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Answer is A option, Hakim Ajmal Khan is the right one. Kaziranga national park को जो है डिक्लेयर किया गया है world heritage site by the UNESCO, कौन से साल में किया गया था, 1985 में इसको किया गया था, 1985 में। काजीरंगा नेशनल पार्क है कहाँ पे, that is in the Assam, Assam के अंतर्गत देखने को मिलता है। असम के अंदर बहुत सारे नेशनल पार्क हैं, नामेरी है, ओरांग है, और जो है मानस नेशनल पार्क है, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क देखने को मिलता है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, 1985 is the correct answer, 1985। जो है कौन सी इनमें से किसने जो है national action plan for migrant worker जो बनाया, ठीक है, to has constituted sub group to prepare a national action plan for the migrant workers, migrant workers के लिए, तो ये नीति आयोग के द्वारा बनाया गया। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा correct answer, national action plan for migrant workers. Answer is one option is the right one, very very important. NITI Aayog, NITI Aayog की बात करते हैं तो नीति आयोग जो है 1 जनवरी 2015 को ये बना था और इसका जो नाम था नीति आयोग का पहले क्या था, प्लानिंग कमीशन नाम था। Answer is one option is the right one. ISRO ने ओपन किया you are Rao satellite centre ताकि हम टेस्टिंग सैटेलाइट जो है, टेस्टिंग सैटेलाइट को हम, उन्होंने you are you are Rao satellite centre जो है for testing satellites developed by private sector, private sector द्वारा डेवलप किया गया first time in its history. तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, you are Rao satellite centre के, तो इसके हेडक्वार्टर हैं दैट इज ना बेंगलुरु। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। इसरो की बात करते हैं तो के सिवान जो है यहाँ के क्या हैं, चेयरपर्सन है। बेंगलुरु इज द हेडक्वार्टर. 15 अगस्त 1969 को जो है ये बना था। Answer is C option is the correct one, C option clear. So guys ये थे Current Affairs और जो भी आपको अपडेट्स मिलेंगे वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलेंगे, dr vipan goyal के टेलीग्राम चैनल के ऊपर। क्लियर। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, कल मैं इसका पार्ट 5 भी लेके आऊँगा और ऐसी 6 7 आपके चलेंगे। और स्टार्टिंग में भी मैंने, मैंने आपको बताया था और भी मैं आपको बता देता हूँ, मैं फोकस कर रहा हूँ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जून के Current Affairs को। क्लियर, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है हमने जनवरी से जुलाई तक के Current Affairs लिखा हुआ है, लेकिन ये ध्यान रखना कि इसमें आपके जो है मई के मैंने 200 Current Affairs डिस्कस किए हुए हैं, जुलाई के 200 Current Affairs डिस्कस किए हुए हैं, बेस्ट 200। क्लियर। और इनको मैं मई और जुलाई के वाले Current Affairs को लास्ट में लूँगा, पहले मैं इसको कवर करूँगा। जो भी बच्चों के exam आ रहे हैं तो फटाफट देख लीजिए। इसका जो पार्ट 5 है वो कल आएगा, ठीक है। पार्ट 5 जो है कल ही डालूंगा, 9 बजे डालूंगा, हमारी इसी टाइम डालूंगा, तो बने रहिए, पढ़ते रहिए। क्लियर। और अगर आप कोई भी गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे आपको जीएस आती है, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी आती है, तो ये मेरे आप कोर्सेज देख सकते हैं। 10,000 एमसीक्यू कोर्स जिसके अंदर हमने chapter wise topic wise MCQ की डिस्कस की है डिटेल में। और यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हैं, state PCS, SSC, railway defence exam के। और इसमें मॉक टेस्ट की फैसिलिटी जो है अवेलेबल है और वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, मेरी तरफ से है 10,000 एमसीक्यू स्टूडेंट्स को। क्लियर। दूसरा मेरा जीएस कोर्स है, ये हमारा बिल्कुल थियरी कोर्स है, बिल्कुल बेसिक टॉपिक है इसके अंतर्गत। और ये आप कोर्स परचेज कर सकते हैं हमारी वेबसाइट study I Q dot com और हमारी ऐप study iq ऐप के ऊपर। जैसे ही हमारी ऐप या आप वेबसाइट ओपन करते हैं आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे best selling course, view all का बटन दबा देना। 10,000 एमसीक्यू कोर्स आपको तीसरे नंबर पर दिखेगा और जीएस कोर्स आपको चौथे नंबर पर नजर आ जाएगा। और प्लस मॉक टेस्ट जो है आपका 7 अगस्त को जो है लाइव हो जाएगा 10,000 एमसीक्यू कोर्स के अंतर्गत, और ये सिर्फ 10,000 एमसीक्यू कोर्स के अंतर्गत आएगा, देख लेना। Clear. So thank you so much guys, all the very best. कल मिलेंगे दोबारा से पार्ट 5 को 9 बजे आपको क्लास आ जाएगी। क्लियर। ऐसी मैं सारे कंप्लीट कर दूंगा फटाफट। So good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद।